पाकिस्तान तो हमेशा ही मुर्दाबाद है, मुर्दाबाद रहेगा।
भाई साहब हमें तो गर्व महसूस हो रहा है अपने देश पे आज, देश की आर्मी पे और अपने
देश की सेना का मनोबल बढ़ेगा और बहुत ही अच्छा ये पहले हो जाना चाहिए था जो आज हुआ है और बहुत अच्छा लगा। सेना के लिए बहुत बढ़िया रहा, मनोबल बढ़ेगा सेना का, देशवासियों का मनोबल बढ़ेगा।
सबसे पहले तो मेरे हमारे देश के 135 करोड़ देशवासियों का शान से सर ऊंचा हो गया है। जो इन्होंने पहले कायराना हमला पुलवामा वाला किया था उसका बहुत बढ़िया जवाब दिया है और आ, आने वाले समय भी अगर इन्होंने कोई ऐसी हरकत की तो उसका उससे डबल तरीके से जवाब दिया जाएगा।
पुलवामा हमले के बाद जिस तरह से भारतीय वायुसेना ने आज सैनिकों का मनोबल ना बल्कि पूरे देश का जो सिर है वो पूरे किस तरह से पूरे भारत के अलावा पूरे विश्व में एक सम्मान के साथ ऊंचा कर दिया है, आज उसकी एक बानगी हमारे यहाँ कुछ लोगों के द्वारा देखने को मिली है और वो लोग मेरे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे कि जिस तरह से भारतीय वायुसेना ने हमला किया है पाकिस्तान में घुसकर और जैश ए मोहम्मद के वो कैंप जो है वो तबाह कर दी हैं, ऐसे में क्या लगता है उन्हें, आपको क्या लगता है जिस तरह से जैश ए मोहम्मद के कैंपों को तबाह किया है भारतीय वायुसेना ने, अब कैसा फील कर रहे हैं?
बहुत अच्छा लगा और देश की सेना का मनोबल बढ़ेगा और बहुत ही अच्छा ये पहले हो जाना चाहिए था जो आज हुआ है और बहुत अच्छा लगा। सेना के लिए बहुत बढ़िया रहा, मनोबल बढ़ेगा सेना का, देशवासियों का मनोबल बढ़ेगा और जो ये काफिर है उनका मनोबल डाउन होगा।
मनोबल डाउन होगा। आ, ऐसे में पाकिस्तान लगातार जिस तरह की, क्योंकि वहाँ पर गतिविधियाँ तेज हो गई हैं, पाकिस्तान जो राजनीति है वहाँ पर वो संसद के अंदर लगातार मीटिंग कर रहे हैं, तो ऐसे में क्या पाकिस्तान के लिए क्या कहना चाहेंगे?
पाकिस्तान को कहेंगे जो ये आपके यहाँ आतंकवादी कैंप चल रहे हैं उन्हें अपने आप ही नष्ट कर दें, भारत को करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, भारतीय सेना को करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
भारत को, भारतीय सेना को जरूरत। आप बताइए जिस तरह की कार्रवाई वायुसेना ने की है, क्या लगता है भारत जो है या भारतीय वायुसेना या सेना अब पूरे मोर्चे के लिए तैयार है?
सबसे पहले तो मेरे हमारे देश के 135 करोड़ देशवासियों का शान से सर ऊंचा हो गया है। जो इन्होंने पहले कायराना हमला पुलवामा वाला किया था उसका बहुत बढ़िया जवाब दिया है और आ, आने वाले समय भी अगर इन्होंने कोई ऐसी हरकत की तो उसका उससे डबल तरीके से जवाब दिया जाएगा।
पाकिस्तान के लिए कुछ कहना चाहेंगे, उसके लिए कोई ऐसा सुझाव कि वो अपनी जो हरकत है या इस तरह की एक्टिविटी जो है उनमें कुछ सुधार कर सके?
पाकिस्तान को समझ जाना चाहिए, अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे बहुत लड़ाई है। अगर इन्होंने ऐसी हरकतें रखी तो इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा।
मुंह तोड़ जवाब। और भी कुछ लोग मौजूद हैं मेरे साथ। यहाँ पर जो लोग थे उन्होंने बताया कि किस तरह से जो इस हमले को अंजाम दिया गया है और जैश ए मोहम्मद जो कि एक आतंकवादी संगठन है जिसने पुलवामा हमले में अपनी मुख्य भूमिका निभाई थी, उसमें तमाम वो आतंकवादी जो इससे जुड़े हुए थे और इसकी पूरी भूमिका जिन्होंने तैयार की थी उनको ख़त्म करने का काम किया है। इसके लिए हर भारत का हर देश, देश का हर जो वो शख्स है। अच्छा, आप ये बताइए कि जिस तरह का आ, मतलब जवाब दिया है भारतीय वायुसेना ने, किस तरह की फीलिंग हो रही है आपको?
हमको तो बहुत अच्छा लगा कि हमारे भारत ने ऐसा कदम उठाया। हम तो पहले से सोच रहे थे कि पाकिस्तान के साथ यही जवाब दिया देना चाहिए था।
देना चाहिए, देना चाहिए था। अच्छा, पाकिस्तान के लिए कुछ कहना चाहेंगे? पाकिस्तान अपनी गतिविधियों में कुछ बदलाव करे, कुछ सुझाव देना चाहेंगे?
पाकिस्तान तो देखो सुझाव करने के लिए बोल रहा था, लेकिन हम चाहते हमको मालूम है कि वो नहीं कर पाएगा, क्योंकि उनको हर बार ये झूठ बोलने की दिलासा देता रहा है कि हम आगे आगे से कि ऐसा काम नहीं करेंगे, कभी सबूत मांगता है कि क्या नहीं क्या है।
सबूत मांगता है,
इस वजह से पाकिस्तान तो हमेशा ही मुर्दाबाद है, मुर्दाबाद ही रहेगा।
मुर्दाबाद ही रहेगा। आप बताइए किस तरह का अब जो हमला आ, मतलब भारतीय वायुसेना ने जाकर पाकिस्तान के उन अड्डों पर, पाकिस्तान के उन अड्डों पर हमला किया है जहां पर आतंकवादी पनप रहे थे, अपना कैंप चला रहे थे और लगातार उन्हें भारत में आतंकवादी घटनाएं करने के लिए भेज रहे थे।
भाई साहब हमें तो गर्व महसूस हो रहा है अपने देश पे आज, देश की आर्मी पे और अपने मोदी सर पे अपना गर्व महसूस हो रहा है। बस बस इतना ही कहना चाहूँगा भैया हम तो।
अच्छा, तो पाकिस्तान के लिए कुछ कहना चाहेंगे?
बस पाकिस्तान अपनी हरकतों को सुधार करे, बाकी आगे से ऐसा काम ना करे बस।
मुर्दाबाद।
पाकिस्तान मुर्दाबाद।
पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद।
पाकिस्तान मुर्दाबाद। तो आपने देखा कि यहाँ जो लोग हैं उनका गुस्सा पाकिस्तान को लेकर कितना चरम पर है और इसी के साथ वो उन्होंने पाकिस्तान के लिए एक संदेश भी दिया कि वो अपनी हरकतों में सुधार करे, आगे से इस तरह की घटनाएं ना करे। कैमरामैन अमित के साथ TAJINDRA SINGH, Nation Time, Ghaziabad.